दोस्तों नीदे लेंड को राने के बाद T20 वर्लकप 2022 के सेमी फाइल में पहुंची टीम इंडिया तो ऐसे में क्या कुछ है पुरी खबर की जानकारी और क्या है पूरा पूरा पॉइंच टेवल सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप पिचादी की टीम इंडिया टीरंडी वर्लकप 2022 का फाइल मुकाबला जीते तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्टाइब कर लिजे तो अचली वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों जैसे कि आपको बता दे कि इस मुकाबले में टीम इंडिया ने टौर जीत कर पहले बले बाजी करते हुए बीस ओर में दो विकेट के नुकसान पर एक सुन नवासरिन बनाए तो वहीं इसके बाद नीदर लैंड की टीम बले बाजी करने उद्री और ऐसे में आपको बता दी कि नीदर लैंड की तीम या इसको चेस करने में नाकाम रही और ये मुकाबला हार गई जी यहां दोस्तों और ऐसे में अजवराट कोली ने एक बार फिनाबाद बासरिनों की पारी खेली तो इस सुर्क मार यादव और कप्तान रोई शर्मा ने भी एक शांदार पारी खेल टीम इंडिया को जीद लाई और ऐसे में आपको बता दी कि नीदर लैंड की हार क के लिए बाद पॉइंस चेबल में बड़ा बदला हो चुका है तो आईए जानते हैं अकिरकार कौन से टीम किश नमबर पर है आपको बता दें टीम इंडिया ने अब तक अपने दो मुकाबले खेलें और दोनों मुकाबलों में टीम इंडिया ने स्शांदार परद्शन कर दोनों मुकाबले जीते हैं, तो ऐसे में 25 चेवल में 4 अंक हैं और ऐसे में नंबर 1 पर हैं वहीं आपको बता दी कि, टीम इंडिया कब तीसरा मुकाबले साउथ अफ्रीक, खिलाफ 30 अक्टूबर को खिला जाने वाला है और ऐसे में अगर टीम इंडिया इस मुकाबले में साउथ अफरिका को हड़ा देती है तो टीम इंडिया हरहाल में सैमी फाइल में पहुच जाएगी अपने नाम कर पाएगी या फिर नहीं अपनी राया नीचे का में बॉक्स में जोड़ दीजीगा तो तक के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद